23 अक्तूबर को भारत और पाकिस्तान की बीच हुए मैच ने कई लोगों के दिल तोड़े तो कई लोगों ने तोड़े खुद के टीवी और ये घटनाएं जादातर पड़ोसी देख्ष में देखने को मिली और देखो सच बोलो तो इतना तो बनता ही है जहां किंग कोली का ब अब यहां से मैच जीतना भारत के लिए काफी जादा मुश्किल था लेकिन विराट कोली और हार्दिक पांडे ने इस मुश्किल को मुम्हिन में बदलते हुए पाकिस्तान बॉलर्स की खूब खातिरदारे की और आगे मैच में क्या हुआ वो तो सब को पता है लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर मैच खतम होने के बाद पाकिस्तान क्यों रो रहा है दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको स्पोर्ट्स, मुवीज, रियल लाइफ स्टोरीज और हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल The Studyholics को सब् करते हैं देखो मुहमन नवाज का लाश्ट आउर जिसमें भारत को 6 बॉलों में 16 रंच चाहिए थे और आउर की तीसरी बॉल जो की 9 बॉल थी जिस पे कोली ने चका मारा तो उसको लेकर पूरा पाकिस्तान रो रहा है कि वो 9 बॉल नहीं थी और इसको लेकर बड़े सारे रेक्शन सामने आये हैं कि चीटिंग हुई है मैच फिक्स था और भी बहुत कुछ सुनने को मिला लेकिन जिस तरह से विराट कोली ने भारत को जीत दिलाई उसे देकर विशु भर के सभी क्रिकेट फैंस चाहिए फिरो पाकिस्तान से ही क्यों ना हूँ सभी का दिल जीत ल आखिर में एक और बात कोली काफी लंबे वक्त से फॉर्म में नहीं थे और जिसकी वज़ा से उन्हें सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा ट्रोल भी किया गया और लोगों ने उन्हें क्या क्या नहीं खा लेकिन फिर भी विराट कोली ने हिम्मत नहीं आरी और अपने काम से चवाब दिया इसलिए आप सबसे एक रिक्वेस्ट है अगर आप बुरे वक्त में किसी के साथ खड़े ना हो सको तो उसे बुरा बोलके उसकी हिम्मत तोड़ने की भी कोशिश ना करें क्यूंकि सब किंग कोली नहीं होते तो बस आज की वीडियो इधरी खतम करते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना शेयर करना और साथ ही हमारे चैनल दस टेड़ी हॉलिक को सब्सक्राइब ज़रूर करें मैं मिलता हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब दक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें धन्य आवाद